घोड़े से भी मोटा और लंबा हो जाएगा आपका लिंग। डालते ही चिल्लाने लगेगी बीबी, इतना मोटा लंबा मजबूत होगा आपका लिंग। जिनका लिंग छोटा है, पतला है, टेढ़ा है, कमज़ोर है, छोटे बच्चे जैसा उनका लिंग है, बीबी के सामने लिंग निकालने में भी शर्म आती है, तो आप इसका उपयोग कर लीजिए। इतना मोटा हो जाएगा आपका लिंग, लगभग 11 से 12 इंच लंबा, 3 से 4 इंच मोटा हो जाएगा। डालते ही चीखें निकाल देगी बीबी, इतना मजबूत होगा आपका लिंग। जिन महिलाओं का स्तन ढीला पड़ चुका है, लटक चुका है, योनि ढीली हो गई है, तो आप इसका उपयोग करके अपनी योनि, अपने स्तन को टाइट कर सकती हैं, बिल्कुल एक जवान लड़की की तरह। वेलकम दोस्तों, आपका हमारे नए वीडियो में स्वागत है। फ्रेंड, जिनका लिंग छोटा है, पतला है, टेढ़ा है, कमज़ोर है, वे लोग इस जड़ी बूटी का उपयोग करके अपने लिंग को 11 से 12 इंच लंबा, 3 से 4 इंच मोटा, लोहे से भी ज़्यादा मजबूत बना सकते हैं। और जिन महिलाओं का स्तन ढीला पड़ चुका है, लटक चुका है, योनि ढीली हो गई है, बड़ी हो गई है, तो आप इसका उपयोग करके अपनी योनि, अपनी स्तन को बिल्कुल एक जवान लड़की की तरह टाइट कर सकते हैं। आपकी उम्र चाहे जितनी भी हो, उससे फ़र्क नहीं पड़ता। तो चलिए फ्रेंड्स, इस अद्भुत जड़ी बूटी के बारे में जानें। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दें, ताकि अगली आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो ध्यान से देख लो और पहचान लो इस अद्भुत जड़ी बूटी को। इस अद्भुत जड़ी बूटी को आपने कहीं ना कहीं ज़रूर देखा होगा। खेत खलिहानों में, सड़क के किनारे, खाली पड़ी ज़मीनों पर यह आपको देखने को बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। इस अद्भुत जड़ी बूटी का नाम है changeri. changeri का यह पौधा आपको ज़्यादातर जहां पर नमी वाले स्थान पर आपको देखने को ज़्यादातर मिलेगा। तो सबसे पहले आपको इस changeri के लगभग 100 से 150 ग्राम की मात्रा में इसके पत्तियों को ले लें और इसे आपको अच्छी तरीके से मिक्सी में या सिलबट्टे पर पीसकर इसकी चटनी तैयार कर लें। और आपको लेना है 200 ग्राम की मात्रा में सरसों का तेल। सरसों के तेल में आपको इस changeri के पेस्ट को मिलाकर अच्छी तरीके से मिक्स करें। फिर उसके बाद इसे कढ़ाई में डालकर इसे धीमी आंच में पकाएं। तब तक पकाएं जब तक कि इस पत्ते का रस तेल में ना उतर जाए। तेल में रस उतर जाए तब आपको इसे छान कर निचोड़ कर रख लेना है। और प्रतिदिन अपने लिंग के पिछले वाले हिस्से पर मात्र दो चम्मच की मात्रा में बोतल से निकालें, थोड़ा सा उसे गर्म करें और अपने लिंग के पिछले वाले हिस्से पर लगाकर हल्के हाथों से मसाज करें।
मात्र 10 दिनों तक। ध्यान रखें, इस समय, इसके बीच, इस जब आप इस औषधि का उपयोग कर रहे हों तब ना ही आपको संभोग करना है, ना ही आपको मास्टरबेशन करना है। मात्र 10 दिनों के अंदर आपका लिंग बिल्कुल अच्छी तरीके से 11 से 12 इंच लंबा, 3 से 4 इंच मोटा हो जाएगा। जिन महिलाओं का स्तन ढीला पड़ चुका है, योनि ढीली हो गई है, वे लोग सबसे पहले इसके पत्तों को 200 ग्राम की मात्रा में इस changeri के पत्तों को पीसकर चटनी तैयार कर लें। 200 ग्राम की मात्रा में सरसों के तेल में इसे मिक्स करें। उसके बाद कढ़ाई में डालकर इसे धीमी आंच में पकाएं। जब तक पकाएं तब तक कि इसका रस अच्छी तरीके से तेल में उतर जाए। उसके बाद आपको इसमें 50 ग्राम की मात्रा में फिटकरी पाउडर करके मिलानी है और इसे अच्छी तरीके से गर्म करना है। गर्म करने के बाद आपको इसे निचोड़ कर आपको किसी कांच के बोतल में भरकर रख लें और प्रतिदिन मात्र तीन से चार चम्मच की मात्रा में बोतल से निकालें, थोड़ा सा उसे गर्म करें, अपने योनि अपने स्तन पर लगाकर हल्के हाथों से अपनी योनि अपने स्तन का मसाज करें मात्र दस दिनों तक और टाइट ब्रा टाइट पैंटी का इस्तेमाल करें। मात्र दस दिनों के अंदर आपकी योनि आपके स्तन बिल्कुल टाइट हो जाएंगे। अगर आप स्पोर्ट ब्रा स्पोर्ट पैंटी का इस्तेमाल करती हैं तो और भी अच्छी बात है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको यह छोटी सी जानकारी पसंद आई हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें। चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दें ताकि अगली आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों रिलेटिव में शेयर करें ताकि उनको भी लाभ मिल सके। मिलते हैं फ्रेंड्स एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड।